तो दोस्तों आप देखते हैं software life cycle को, ठीक है, software life cycle होती ही क्या है, ठीक है, in order to determine in advance how much time and effort will be required to produce the final product, कितना time लगेगा और कितना effort लगेगा एक software को बनाने के लिए वो हमें पहले से पता होना चाहिए, एक approximation हम अपने दिमाग में लगा लेते हैं कि भाई, जैसे कि एक software को बनाने में एक महीने का समय लगेगा, जैसे मैं suppose कि बोलूँ एक university का management system बनाना है हमें, software बनाना है, university का पूरा जिसमें सारी चीज़े आती है, library, ठीक है, library management, staff management, student का एक management department, all right, ये तीन चीज़ें को मिला के हमें एक software बना सकते हैं, university का, तो ये सब चीज़ें अगर हमें पहले से पता हों कि approximate कितना हो जाएगा, कैसे हमें इस software को approach करना है, कि हम किस वे से approach करें, कौन सी life cycle को अपनाएं, जिससे हमारा, जो हमें task प्रूफ करना है, जो करना है हमे task, एक software को बनाने के लिए, तो वो हम कर पाएं, और वो भी कम से कम समय में, ठीक है, और ज्यादा, हमारा ज्यादा effort भी ना लगे, ठीक है, और हम जल्दी से जल्दी उस software को बना पाएं, तो यही है इसका objective, software life cycle का, so, life cycle typically includes requirement phase, कितने requirement होती है, जैसे होगी न, हम user के साथ मुझते हैं कि क्या-क्या चाहिए, आपको जैसे need है, मतलब software में, सारी चीज़े हम पूछेंगे A to Z, कि भाई, आपको जैसे library management के हिसाब से लेते हैं, तो आपको कैसी specification चाहिए, कैसा GUI चाहिए आपको, graphical user interface, कि मतलब जब आप खोलोगे, उस site को, ठीक है, या फिर कोई भी application या software अगर हम लेते हैं, जैसे software, university का लेते हैं, जब आप उस software को खोलोगे, तो आपको कैसा interface चाहिए, ये सब चीज़े requirements, क्या-क्या specification चाहिए, क्या-क्या task वो software perform करे, कैसे books का data manage करना, ये सब चीज़े हम ना requirement phase में दाल देते हैं, design phase आता है, design कैसा चाहिए आपको, ठीक कौन सी language में हमें इसको implement करना चाहिए, इस software को हमें कौन सी language में लिखना चाहिए, ये सोचा जाता है, test phase होता है, जब आप implementation कर लोगे, आप बना लोगे software, उसके बाद उसकी testing करी जाएगी, suppose कि मैंने दाला नाम, ठीक है, it should, मतलब, वो जो है, जिस field पे मैंने नाम दाला है तो वो एक valid name को accept करें, ना कि कोई भी नाम को accept करें, only valid name को accept करें, तो उस phase को मैं भूलू हो, test phase, maintenance phase में क्या आता है, हमें, हमारा जो software बन गया है, अब हमें इसको maintain रखना है, ताकि सारे जो bugs हैं, उनसे चुटकारा में निल सकें हमें, ठीक है, जितने भी errors हैं, bugs होते हैं, उन सब को rectify कर सकें हम, तो यह है हमारी software life cycle, अब हम आगे देखेंगे, software life cycle का पहला model, जो है हमारा build and fix model,